Hi guys, welcome to our YouTube channel the real investment. आज मैं आपको ऐसे दो Stock के बारे में बात करने वाली हूँ जो कि आपको करोड़पति तो नहीं बनाएंगे बल्कि आपको रोडपति बनाते हुए देखने को मिलेंगे। इतने डेंजरस ये Stock हमें देखने को मिल रहे हैं। पता नहीं my dear friends, आप कैसे इस स्टॉक्स में फंस जाते हो, कैसे किस बेसिस पर आप इसके अंदर एंट्री ले लेते हो। आज पर कमेंट जो आई थी मुझे, उसके हिसाब से मैं ये दो Stock यहाँ पर चूज़ कर कर लाई हूँ। तो ऐसे Stock से आपको बच के रहना चाहिए। तो कौन से वो दो स्टॉक्स है उनके बारे में बताऊँगी और साथ ही साथ इसके ऊपर की मैंने पूरी एनालिसिस कर ली है, तो आपको यहाँ से पता चलेगा कि इस Stock के अंदर कितनी खराबी है, क्या अच्छाई है और आपको यहाँ पर क्या करना चाहिए, आपको यहाँ पर सेलिंग लगा देनी चाहिए या नहीं। इसमें से एक Stock ऐसा भी है जिसमें लोअर सर्किट लगातार बनते हुए देखने को मिल रहा है, तो जो इन्वेस्टर इसके अंदर है वो तो लगभग फंस ही चुके हुए हैं। तो देर ना करते हुए बढ़ते हम आगे। तो सबसे पहले जो Stock है वो मैं आपको बताना चाहूँगी वो है अंकित मेटल पावर लिमिटेड। आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसका अगर इनिशियलाइज किया जाए तो as Ankit steel works private limited था ये 2002 में, और उसके बाद वो was later on changed Ankit metal and power private limited 9 July 2004 को। तो इसका यहाँ पर क्या हो गया, नाम चेंज होते हुए, नेम चेंज होते हुए देखने को मिल रहा है कंपनी का। नेक्स्ट लेवल पर यहाँ पर जो कंपनी है वो मैं बताना चाहूँगी रतन इंडिया ये Stock. रतन इंडिया Stock का वन ईयर का सिक्स मंथ्स का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है, लेकिन as a long term point of view इस Stock के अंदर बात की जाए तो Stock काफ़ी वर्स्ट देखने को मिल रहा है। और इसके अंदर जो प्रमोटर की जो होल्डिंग है, प्लेज जो बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है, प्रमोटर का प्लेज, वो दोनों भी Stock में बहुत ही ज़्यादा देखने को मिल रहा है। और रतन इंडिया इस Stock में देखा जाए तो यहाँ पर जो डेप्ट है वो इसके मार्केट कैप के प्राइस से भी ज़्यादा इसके ऊपर डेप्ट हमें देखने को मिल रहा है, जो कि काफ़ी रिस्की फैक्टर है। Otherwise Ratan India as compare to इस Stock के बारे में किया जाए अंकित मेटल पावर के बारे में, तो इससे थोड़ा सा बेटर देखने को मिल रहा है रतन इंडिया ये Stock. आप इसमें देख सकते हैं Ratan India group formerly named India Bulls Power is a business conglomerate with the business interest in power generation, cement, mining. तो इसका जो बिजनेस है वो तीन सेक्टर में फैला हुआ हमें देखने को मिल रहा है, generation, power generation, cement and mining से रिलेटेड। यहाँ हाल ही में इसने power limited is developing 540 megawatt of coal based thermal power projects भी यहाँ पर मिलते हुए देखने मिल रहा है। तो इसलिए मैंने यहाँ पर कहा कि रतन इंडिया ये Stock अंकित मेटल पावर से थोड़ा सा बेटर देखने को मिल रहा है। अब वो कैसे इसके बारे में सब जान लेते हैं। सबसे पहले मैं अंकित मेटल पावर के बारे में बताना चाहूँगी। आप देख सकते हैं इसके अंदर लोअर सर्किट लगते हुए देखने को मिल रहा है और लोअर सर्किट एक बार लगने के बाद वो जल्दी निकलते हुए देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि लोग जिस शेयर के अंदर लगातार सेलिंग करते हुए हमें देखने को मिल रहे हैं उसमें लोअर सर्किट कायम ही रहते हुए हमें देखने को मिला। जब तक इसके अंदर कोई खरीदार यहाँ पर नहीं होगा तब तक Stock का लोअर सर्किट यहाँ से टूटता नहीं है। नेक्स्ट लेवल पर यहाँ पर बताना चाहूँगी, ये जो सिचुएशन बनते हुए देखने को मिल रही थी, आपको मौका मिला था इसमें से एग्जिट करने का। और यहाँ पर आप देख सकते हैं अपर सर्किट लगा 1.36 पर और यहाँ पर लोअर सर्किट लगा 1.35 पर। ये सिचुएशन आप देख सकते हैं क्या Stock में बनते हुए देखने को मिल रहा है। एक पल में एक पॉइंट से यहाँ पर अपर लगा था और एक पॉइंट से यहाँ पर लोअर सर्किट लगते हुए देखने को मिल रहा है। लोअर सर्किट देख सकते हैं 130 को लगा, 129 को और 1.23 को। ये डेट्स भी देख सकते हैं आप यहाँ पर, ये हाल ही के डेट्स है, अभी करंट फाइव डेट्स की यहाँ पर बात होते हुए देखने को मिल रहे हैं सेवेंटी से ट्वेंटी वन तक के। नेक्स्ट लेवल पर अंकित मेटल पावर का अगर मैं आपको लॉन्ग टर्म का चार्ट पैटर्न बताऊँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं Stock का परफॉर्मेंस देख सकते हैं किस लेवल पर Stock ग्रोथ करते हुए हमें देखने को मिल रहा है। डाउनवर्ड ट्रेडिंग ग्रोथ देखने को मिल रही है इसकी, और इसका ऐसा कोई भी एक ऐसा अप्स एंड डाउन्स भी हमें देखने को नहीं मिल रहा, जिसके चलते आप अंदाजा लगा सकते हैं हाँ अभी बुलिश मोमेंटम बनेगा, उसके बाद यहाँ पर गिरावट हो सकती है। ऐसा कोई भी मोमेंटम नहीं दिख रहा, Stock के अंदर लगातार आपको गिरावट ही होते हुए देखने को मिल रही है। नेक्स्ट लेवल पर यहाँ पर मैं फाइनेंशियल ट्रेड की बात करना चाहूँगी। आपको इतना तो पता चलता होगा फाइनेंशियली वो Stock कैसा है क्या नहीं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके जो प्रॉफिट की सिचुएशन तो एक बार भी बनते हुए हमें देखने को नहीं मिली, लेकिन लॉसेस कंपनी लगातार देते हुए देखने को मिल रही है। जिस कंपनी के अंदर प्रॉफिट ही ना हो उस कंपनी को लेकर आप क्या करोगे। नेक्स्ट लेवल पर यहाँ पर बताना चाहूँगी हाईएस्ट प्रमोटर होल्डिंग यहाँ पर देखने को मिलती है, pledge highest pledge promoter holding, sorry मेरे से प्रमोटर होल्डिंग निकल रहा है, हाईएस्ट प्लेज प्रमोटर होल्डिंग यहाँ पर देखने को मिल रही है, जो कि बहुत ही बुरी बात देखने को मिल रही है। आपको यहाँ मैं इसकी डिलीवरी क्वांटिटी की बात करना चाहूँगी। क्वांटिटी ट्रेडेड हुई fourteen thousand eight hundred twenty, sorry eight hundred twenty two की, और यहाँ पर डिलीवरी भी यहाँ पर 14,822 की हुई, और यहाँ क्वांटिटी ट्रेडेड यानी कि जितनी क्वांटिटी यहाँ पर सुबह से ट्रेड हो रही थी तब से सभी के सभी के अंदर सेलिंग होती गई और 100% यहाँ पर क्वांटिटी ट्रेडेड हो गई सेलिंग की। नेक्स्ट लेवल पर यहाँ पर बताना चाहूँगी आप इसका पी देख सकते हैं, आपको पी देखने को मिलेगा माइनस ज़ीरो पॉइंट सेवेंटी का। प्राइस अर्निंग रेशियो तो आप यहाँ पर देख सकते थे, प्राइस बुक देख सकते हैं आप यहाँ पर minus zero point zero two देखने को मिल रही, रिटर्न ऑन इक्विटी थोड़ा सा अच्छा देखने को मिल रहा है Stock के अंदर। नेक्स्ट लेवल पर अर्निंग पर शेयर ग्रोथ देख सकते हैं आप, पॉजिटिविटी थी 0.25 से, बाद में Stock नीचे जाते हुए देखने को मिल रहा है। नेट प्रॉफिट वाइज भी बात की जाए Stock की तो सिर्फ यहाँ पर तीन तक बनते हुए देखने को मिला Stock के अंदर, बाद में Stock माइनस ट्वेंटी तक नीचे जाते हुए देखने को मिल रहा है प्रॉफिट वाइज भी। रेवेन्यू की बात की जाए तो मार्च 2020 में अच्छी ग्रोथ देखने को मिली, उसके बाद Stock नीचे नीचे और नीचे की ओर जाते हुए हमें देखने को मिल रहा है रेवेन्यू वाइज भी बात की जाए तो। जहाँ तक कि प्रमोटर प्लेज की बात की जाए तो आप देख सकते हैं हंड्रेड परसेंट यहाँ पर प्रमोटर प्लेज देखने को मिल रहा है। कितनी रिस्की फैक्टर ये देखने को मिल रहा है Stock के अंदर, आप यहाँ पर से देख सकते हैं। नेक्स्ट लेवल पर इसके अंदर देख सकते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न में सिर्फ प्रमोटर और पब्लिक ये दो ही लोग यहाँ पर अवेलेबल है, ना यहाँ पर कोई भी फॉरेन इन्वेस्टर है और ना ही डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर है, क्योंकि Stock के अंदर कोई दमखम है ही नहीं, तो इसके अंदर कोई इंटरेस्टेड भले क्यों होगा। नेक्स्ट लेवल पर यहाँ पर रतन इंडिया पावर Stock के बारे में मैं बात करना चाहूँगी।
Stock का परफॉर्मेंस आप देख सकते हैं कितने लेवल यानी रिस्की ये चार्ट देखने को मिल रहा है। यहाँ पर से एक पल में यहाँ पर तेजी बनती है, दूसरे पल यहाँ देख सकते हैं Stock कितना नीचे जाकर टच कर दिया। 3.2 था यहाँ पर से डायरेक्ट वो 3.0 पर जाते हुए देखने को मिल रहा है, फिर एक हाई बनाते हुए देखने को मिल रहा है। आप यहाँ पर से एक बात मैं आपको बताना चाहूँगी, जो Stock का फाइव डेज़ का चार्ट पैटर्न है, मतलब पिछले पाँच दिन पहले जहाँ Stock था 3.20 पर, फिर से Stock वहीं पर आया 3.20 पर, और फिर इसके अंदर और गिरावट बनते हुए हमें देखने को मिल रही है। वन मंथ पहले का लेकिन अगर इसका चार्ट पैटर्न आप देखेंगे तो काफ़ी अच्छा था, ट्वेंटी सिक्स परसेंटेज के Stock रिटर्न दे रहा था और वेल यहाँ पर ट्रेडिंग चलते हुए देखने को मिल रही थी। लेकिन मैक्सिमम लेवल का यहाँ पर मैं आपको चार्ट पैटर्न बताना चाहूँगी। Stock का आप यहाँ पर मोमेंटम देख सकते हैं, हाई के बाद लो, हाई के बाद लो, हाई के बाद लो, और फिर आप यहाँ से लो ही बनते हुए देखने को मिल रहा है। तो उभरने के चांसेस इस Stock में बहुत ही लेट होते हैं और बहुत पेशेंस रखना पड़ता है। इससे अच्छा अदर क्वालिटी वाले Stock लो आप, उसके अंदर क्वांटिटी रखो, क्योंकि अभी बहुत से Stock है शेयर मार्केट में, तो आप उसको प्रीफर करें, ना कि ऐसे स्टॉक्स को। नेक्स्ट लेवल पर यहाँ पर मैं बताना चाहूँगी, इसका हाईएस्ट देख सकते हैं आप 39.50 का था, यानी 40 को टच कर कर ये Stock बाद में नीचे गिरावट दिखाते हुए देखने को मिल रहा है। फाइनेंशियल ट्रेड बताना चाहूँगी, यहाँ पर नेगेटिविटी नेगेटिविटी भरी हुई थी, अब Stock में थोड़ी सी पॉजिटिविटी, जैसे कि मैंने आपको वन मंथ का चार्ट पैटर्न पहले ही बता दिया था कि वो थोड़ा सा बेटर देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर जीरो पॉइंट सेवनटीन की यहाँ पर तेजी बनती हुई, प्रॉफिट बनते हुए देखने को मिल रहा है Stock के अंदर। रेवेन्यू वाइज भी Stock काफ़ी अच्छा निकल कर आते हुए देखने को मिल रहा है। अर्निंग पर शेयर ग्रोथ देख सकते हैं कितनी अच्छी थी, 5.52 की करोड़ रुपीस की देखने को मिली थी। अब Stock में नेगेटिविटी देखने को मिल रही है। वहीं इसकी रेवेन्यू की बात की जाए तो रेवेन्यू वाइज इसमें अप्स एंड डाउन हमें देखने को मिल रहे हैं। यहाँ अप था, फिर डाउन डाउन ट्रेड बनते हुए अब इसके अंदर अप बनते हुए देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट लेवल पर इसके अंदर जो थ्रेट्स है वो आप आपको बताना चाहूँगी। इसके ऊपर कुछ लीगल केसेस चलते हुए देखने को मिल रहे हैं, जिसकी वजह से इसके ऊपर रेड फ्लैग लगा हुआ है। साथ ही साथ यहाँ पर company where promoters have increase their pledge, यहाँ पर प्लेज बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है और इंक्रीजिंग डेप्ट as per annual report, annual basis पर बात की जाए तो इसके ऊपर डेप्ट काफ़ी बढ़ते हुए हमें देखने को मिल रहा है और increasing trend in non current income भी होते हुए देखने को मिल रही है। जैसे कि अब मैं आपको फंडामेंटली तौर पर बता देना चाहूँगी, देख सकते हैं आप इसके ऊपर डेप्ट कितना देखने को मिल रहा है, five thousand four hundred ninety point seventy eight crore रुपये। और इसका मार्केट कैप देख सकते हैं आप, यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है one thousand six hundred eighty six crore rupees का। तो कंपनी के मार्केट कैप के प्राइस से ज़्यादा इसके ऊपर डेप्ट देखने को मिल रहा है। ये बहुत ही रिस्की फैक्टर है। किस बेसिस पर आपको लगता है कि इसका डेप्ट रिड्यूस होते हुए आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि मार्केट कैप ही उतना नहीं है तो डेप्ट रिड्यूस होगा कैसे। और अदर भी पॉइंट्स इसके अंदर थोड़े से नेगेटिविटी देखने को मिलते हैं, जैसे कि सेल्स ग्रोथ के अंदर earning per share growth, profit growth अच्छी देखने को मिल रही है, रिटर्न ऑन इक्विटी अच्छा है, रिटर्न ऑन कैपिटल इक्विटी अच्छा देखने को मिल रहा है। नेट प्रॉफिट देख सकते हैं आप कहाँ था और कहाँ जाते हुए हमें देखने को मिल रहा है। प्रमोटर प्लेज भी देख सकते हैं लगातार बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है और बढ़कर वो मार्च 2021 में eighteen eighty eight point sixty eight percentage तक बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है। लेकिन इसके अंदर होल्डिंग पर आप अगर आप गौर करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं प्रमोटर की होल्डिंग आपको 44.19 की देखने मिलेंगी। वही फॉरेन इन्वेस्टर भी 0.16 परसेंटेज के साथ यहाँ पर है। डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर का यहाँ पर काफ़ी हिस्सा देखने को मिलता है 15.50।
परसेंटेज का और पब्लिक का आप यहाँ पर देख सकते हैं forty point forty nine percentage की यहाँ पर होल्डिंग देखने मिलती है। सो I hope आप ये दो Stock के रिलेटेड सारे कंफ्यूजन दूर हो चुके होंगे कि ये Stock का परफॉर्मेंस कैसा है और आपको इसके अंदर से जितने जल्दी हो सके उतने यहाँ से एग्जिट कर लेना चाहिए। So thank you so much.